बश्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल आर्ड यान कला में आज हम आपको पढ़ाएंगे हमने जैसा कि आपको बोला था आज हम पढ़ाएंगे जोगी महरा गुफा जो बहुत ही महतपूर है इससे प्रस्न पूचा ही जाता है और यहां से आपने इसको ध्यान से पढ़ लिया तो आपको जो भी प्रस्न यहां से पूचा जाएगा उतने नंबर तो आपके पके है पतब वो नंबर आपके यहां से फिर कहीं नहीं जाएंगे और यह ज़्याद और साथ ही मैं आपको पढ़ाऊंगी इसके साथ ही सीता बिंगडा की गुफा क्योंकि जोगी मरा गुफा और सीता बिंगडा दोनों ही बहुत ही पास पास हैं जैसे कि अजंता और एलोरा की गुफा एक दूसरे के समीब हैं पास-पास हैं ऐसे ही सीता बेंग्रा और जोगी मारा की गुफा पास-पास हैं तो सबसे पहले मैं आपको पढ़ाऊंगी सीता बेंग्रा और जोगी मारा दोनों गुफा हैं आपको पढ़ाई जाएंगी देख पूंगी मारा तो बहुत ही इंपोर्टेंट है इससे प्रस्ट में आएगा ही आएगा इसका जो समय है वो है तीन सो इसा और यह ध्यान रखेंगे यह मोरे कालीन है कोंसी यह मोरे कालीन देखें यह कुनसे राज्य में है चत्तिस गड़ राज्य में चत्तिस गड़ राज्य है उर्जिला कुनसा है सरगुजा पहारी है रामगड की पहारी कुनसी पहारी है रामगड की पहारी है और यह दोनों गुफाएं है एक दूसरे के समीब है देखें सीता बेंगडा जो गुफा थी वो भी लगू आकार की थी कैसी थी बहुत ही छोटी थी और जो जूगी मारा थी बो भी लगू और संक्री तो दोनों गुफाई ही छोटी गुफाई थी तो सबसे पहले हम सीता बेंगडा गुफा को देख लेते हैं सीता बेंगडा गुफा जो थी बो कैसी थी इसकी लंबाई क्या थी तो चलिए इसकी लंबाई देखते हैं इसकी माप देखिए सीता बिंग्णा की जो माप थी बू थी 14 मीटर लंबी और 5 मीटर चोड़ी 1.8 मीटर उंची ठीक है ये सीता बिंग्णा गुफा की लंबाई है मतलब माप है इसकी 14 मीटर लंबी 5 मीटर चोड़ी और 1.8 मीटर उची है दोस्तों यहाँ पर एक नाटेशाला थी सीता बेंगडा गुफा में एक नाटेशाला थी जिसको प्रेक्षा ग्रह भी कहा जाता है और आज की लंग्वेज में इंगलिश में इसको बोला जाता है थीटर तो उसमें क्या होता था और ये जो नाटेशाला है थी ये भारत की ही नहीं अपितू पूरे एशिया की भी नाटेशाला थी यहाँ पर यशोवर्मन काल में भरुद द्वारा रचित उत्तर रामचरित मानस का मंचन यहाँ पर होता था तो ये एशिया की भी नाटे शाला कहलाती थी यहाँ पर किसका मंचन होता था उत्तर रामचरित का भरुद्वार रचित येशो वर्मनकाल में उत्तर रामचरित का यहाँ पर मंचन होता था और इसी के पास कुन सी गुफा है इसी के पास जोगी मारा गुफा है अब जोगी मारा गुफा देखिए, जोगी मारा गुफा कहा है, 36 गर में सरगुजा का चिले में, रामगर की पहाडी पर, जोगी मारा गुफा वही पर स्थित है, अब देखिए, जोगी मारा की माप देखिए, ये हो गई, सीता बेंडा की माप, मैं यहाँ पर जोगी मारा की ध्यान देंगे, मैं आपर जोगी महरागुफा की मांप लिख रही हूँ, तो जोगी महरागुफा की जो चोडाई है वो है 10 feet, 10 feet इसकी चोडाई है, 6 feet लंबाई और 6 feet चोडाई है, देखे, जोगी महरागुफा भी कितनी चौटी और संक्री थी यह कैसी थी? चौटी और संक्री थी मतलब ये इतनी चोटी और लगू मतलब इतनी संक्री थी कि इसको कोई भी व्यक्ति चट इसकी चट को आराम से चुछत सकता था इसी बज़े से इसके चित्र नस्ट हो गए हैं सोचेंगे छत को छूने से चितर कनस्ट करने का क्या मतलब है. तो दोस्तों इसके जो चितर बने है को बने ही छत पर है. और भिति चितरो की जो शुडवात हुई है वो जोगी महरा से हुई. यह प्रेस पुछा जाता है. याद पुछा जा सकता है कि भित्ती चित्र कहां पर मिलते हैं, अगर उसमें अजन्ता नहीं है, जोगी मरा है तो आप जोगी मरा पर टिक करेंगे, और जोगी मरा देगा आपको, तो भित्ती चित्र कहां पर मिले हैं, जोगी मरा गुफा में भित्ती चित्र हमें प्राप्त होते है यह चीज ध्यान रखेंगे, जोगी मरा में किस चित्र के चित्र हमें पराप्त होते हैं, भित्ती चित्र पराप्त होते हैं, जोगी मरा गुफा में दोस्तों एक कहानी है, वो कहानी हम आपको आज नहीं बताएंगे, क्योंकि वो थोड़ी सी इंट्रस्टिंग भी है, आज मै मैं आपको सीता बेंगडा भी पढ़ा रही हूं इसलिए कहानी नहीं बताऊंगी क्योंकि जोगी मरा इतना छोटा टॉपिक नहीं है ये एक दिन में कंप्लीट नहीं होगा ये मैं आपको कल भी बढ़ाऊंगी इसके कुछ चित्र खंडों में हैं साथ खंड हैं वो कल बताऊ है तो इसके विशे किस इसके चित्र जो है किस विशे पर आधारित हैं इसके चित्रों का विशे क्या है जैन धर्व जोगी मरा के चित्रों का विशे क्या नहीं है ये भी पूछा जा सकता है जोगी मरा के चित्रों का विशे क्या नहीं है देखिए क्या नहीं है विशे नह ही है कि ना थी ये कि नागेल की पैड़ के साथ देखिए इसके विशे में देखिए नागेल के पैड़ के साथ प्राकृतिक ध्रश्य प्राकृतिक द्रश्य इसके चित्रों में नहीं है वो नारियल पेड़ के साथ प्राकृतिक द्रश्य नहीं मिलेगा क्योंकि आप जो आगे बढ़ोगे जैसे ये जो गुफाएं बढ़ोगे आप आगे उसमें जब आपको पढ़ने को मिलेगा उसमें नार्यल के पेड़ो प्राकृतिक द्रश्य मिलेंगे लेकिन जोगी बारा के चित्रों में ऐसा आपको द्रश्य नहीं मिलेगा जो हम प्राचीन भारतिय काल के प्रमुकेंद्र जो भी है ये सिता बेंड़ा, जोगी मरा, अजंता, बाग, लोरा, अलेफेंटा भी आप पढ़ेंगे इनमें ये चित्र आपको देने को मिल सकते हैं लेकिन इसमें नहीं मिलेगी तो इसका जो बिसे है वो ये नहीं होगा दूसरी चीज आती है जोगी मरा के चित्र किस से मिलते जूलते हैं ये भी प्रेशन आएगा जोगी मरा के चित्र किस से मिलते जूलते हैं तो साची और भरूत से मिलते जूलते हैं आज आप मुझे चीद बताईए क्या ये जोगी मारा पढ़ाने के बाद आप एक प्रेस्ण उत्तर पर चर्चा करना चाहेंगे मेरी वीडियो क्लास में अगर आप सहमत हैं कि एक जोगी मारा और सीता बेंगडा से रिलेटिव प्रेस्ण सीरीज अगर आप चर्चा करना चाहेंगे अगर आप देखना चाहते कि इस रिलेटिव खुल्गोन से प्रेस्ण आते हैं तो इसके जस्ट बाद ये पढ़ाने के बाद मैं आपको सीता बेंगडा और जोगी मारा से रिलेटिव चित्र से प्रेस्ण जो भी पूछे जाते हैं वो जाते हैं वो पढ़ने हैं आपको तो यस कर सकते हैं इसके बाद मैं आपको जोगी महरा के प्रस्म भी पताऊंगी लेकि उससे पहरे एक क्लास होगी जोगी महरा की जोगी महरा के बारे में हम जो देवदासी की कहानी है इसमें जोगी महरा में वो मैं आपको बढ़ाऊंगी इसके बाद इसके चित्र और इसकी विसिस्ताइं जोगी मरा की तब तक ये लिए धन्य बाग मुझे कमेंट जरूर करें थैंक यू